नमस्कार मी प्रशान्त सागवेकर साम संजीविनिया कारिक्रमा तुम्हा सगयन साज पुनायकदा मना पासुन स्वागत नमस्कार कारिक्रमात मना पासुन स्वागत चरसेल सुरवात कराईचे मतरते आधिया पन सारांचे थोड़के तोड़क कुरुम्हेवे दक्टर गोपाल कुरुम्हा पुनायकदा मना पासुन स्वागत गुरुदत्य डाइगनौस्टिक सेंटर मधे अन्युवल हेल्थ चेकप क्लिनीक चे डाइरेक्टर रहे डॉक्टर गावडे पुनातिल अनेक मोठ्या रुगुणा लेयर मधे स्त्रीरोग और प्रसुती तद्नियम हुन सेवा पुरुवत सत्थ सामाजिक बांधिल की जपत्ते सरदार वल्लबभाई पटेल कांटेंडमेंड होस्पिटल पुने इथा गेल्या आठ वर्षान पासुन मादन सेवा पुरुवत आहे आजबर तेननी पाच हजारान प्रेक्षा जास्त शस्त्र करिया देखिल किलेट डॉक्टरांची दुसरी बाजुवशी कि स्वातंत्रे दिनी एका सैनी कला आवश्य कश्नार बैटल गियर मन्जेच असाल्ट राइफल बुलेट प्रूप जैकेट हैलमेट नाइट विजन गॉगल्स आनी इतर सामुग्री चाठी लागनारी रक्कम सैन्य दला साथी ते देतास्ताथ हेच अभियान इतरानी चालवाव या साथी ते सातत्यन जागरुती देखिल करतास्ताथ भर्गोस यशाचा अनन्द दाई मार्ग दाखोनार पुस्तक स्मार्टर सेल्फिश और वैद्यके प्रैक्टिस मधे आलेलेया अनुभवांचा आधारावर अनुभूती असे दोन पुस्तकांचे सर लेखकाई आज तेंचा कोड़न या सग्या विश्यावरती आपन विस्त्रूत माहिती गणार। सर कुन्हाइक दा मना पासुन स्वागत कारेक्रमामते आईवेफ बद्दल बोलनारे अपन सग्यात पहिलांदा जनरल एक प्रश्ण येतो आईवेफ मधे जा अडचनी आस्ताथ तेच आजली अचनी अगा आधिना जन्रशी लोका नमाहिति नसते के वा तेचे बद्दल आवेरनेस फार कम्या है तो यह अचनी कि बद्दल आपना सुरूवतेला का इसा अंता है। IVF सधरनता 78 सली सुरुवाद जाली IVF ला तचा आधी मूल प्रश्णासा होता की IVF कराईचा कसा IVF लॉंगफाय और लॉंगफाय माहे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मंजे शरीरा चा बाहेर केला दानार फर्टिलाइजेशन या शबताता आरधा हसा हो तो एक श्रीज आनि एक पुरुषबीज एक घरलाईजेशन मेटल जाता IVF ही प्रकिया शरीरा चा आत्मदे, श्री चा शरीरा चा आत्मदे गर्भ वहक नडीमदे किवा फैलोपियन ट्यूब मदे होता ते प्रक्रिवाँ एमाला बाहेर कराई छिवी ही प्रक्रिविश प्रकृया अमाला बाहेर घ्र सतर्जा शरीर आठतै चा गाले लाब म दे गरभा वाधावने प्रक्रिव एख चाहिए लिए समदून जे दोक्टराणज जे आवश्यक हूता है। तब टयाचे अनाटोमी फिजिया लोजी प्रकूप साथ समदून गहिती ली तब गरभाष चाहिए अतली कैविटी ही उत्ता ट्रैंगल तरह जो जो पेह पी रिंवर्टै ट्रैंगल जो तो ट्रैंग बीज जे महिने मदे एकस तैयर होता है तैयर जाले वड़ते पकड़ों स्वाता मदे सामाउंध थे होते है आणी उल्टाया ट्राइंगल चाजो खाल चा एंगल असतो त्याला गर्भाशया चा तोन जोडलेला असतो जाला पुढ़े योनी मार्ग जोडलेला असतो जिते जितते स्रीबीज अला फर्टिलाइज करता अनी तस फर्टिलाइज के लेला स्रीबीज मा गर्भाशया करता प्रवास सुरू करता या प्रवासाला साधारंता सहा दिवस लागता या प्रवासा मदे गर्भाची डेवलप्मेंट चालू असते वाड चालू असते साहविया अग शेल मनतो है ते हैच होता आणि गर्भ बाहर पड़ोन गर्भाश नाच आच आस्टर आम अधे मूलधर तो तो इस सगडी प्रोसेस हचते ही ला आमाला कृतरी मृत्या कराईच होता शुर्वा ती चीज ये समस्या होता है ते मन्जे गर्भ एक स्रीबिज एक पुरुष अग्यावाइब समय लिए रिया आज़ा था प्रश्ण भूता स्रीवीज आघ। तो स्रीवीज को सबस्टाइबरे रहा हुए कि फिर से दौन पर फिर शिरीक नो भीज भीज होना कि कायगता है। तेज होर्मोन आमी आर्टिफिशली तयार करूं श्रीमादे इंजेट करेला सुरुबत के लिए जने करूं 15 वी श्रीमादे एकाच रेला आव आड़तेला तयात ही होर्मोन आपरोस्कूपी आपरोस्कोपी इंजे भाँड़ते होते कुछा ती होड़ते काड़ें आड़िए प्रोसेस पर हट रेला से मदतेलें एक स्मोल नीडल विजन्डात पास करूं तया नामी ओ पिक अपन्तों अधी प्रोसेस बनते प्रोसेस बनतो आधीचा प्रोबलेम असा है कि एक पूरुजबीज एक पूरुजबीज एक गरभत आयर होता है कि एक पूरुजबीज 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 दाइजेस्ट होता था अनि मग एक शिवर्चा लाट मदला एक पुरुष बेज तया स्रीबीज आला फर्टिलाइज करू शकतो मती समस्या एक प्रकारे दूर धाली पन प्रत्ते एक सथी एक लाग सपर्म अवलेबल असना तिता प्री रिक्विजेट थाली त्या नंतर में पुर्षवलिस अतला घर्वद आयर धालती पुर्षव प्रशन होता इसा पार नॱ्म टैसी ने स्री आंत प्राइतना भाइड दाला अनेक गोष्टिंचे आरेंजमेंट जाली इंक्यूबेशन चेम्बर्स मन्जे एक टेम्प्रेजर से 20 डिगरी पाहिजे तिथे असलेले नुट्रिशन सगले अबलेबल पाहिजे तिथे असलेले कार्बन डायकसाइड ऑक्सिजन और नाइट्रोज पने आर्टिफिशली तयार के लगेला जितला पीच मेंटें जाला पाईजे औस्मोलरेटी मेंटें जाला अशे एक्विस पारामेटर दोल पास पाहुंते बाता और निर्मीति के लिगेली आणी गर्भ त्यामधे वाढ़ायला सुर्वाज चाली कल्चर मेडिया मधे इंक प्रांटिवन पारामे पारामें बश्री से पांटिफिशली त्रांगरह थाली जाला पाईजे ताथिक थीकानि तालने लगेला सितला है जो दो हएक टाला पांधरा काही गर्भ आरेस्ट में जाला था से पुरे ते ग्रोह नाला। मा कोड़ी दुसर्या दिवसा परेंट किती जाता, तीसर्या परेंट किती जाता, तौथया परेंट किती जाता, पाच्वा परेंट किती जाता, साव्या परेंट किती जाता, हाँच प्रामान प्रत्य कपल मदे वेगवेगड़ासता तीसरे दिवशी काया है तो सम्झा 15 गार्व एक्ज मिडाले आमाला आनी 10 गर्भ तैयर धाले तो यह आतले पाचत सहुआ दिवसा परेंता जाता था पर कुठले पाच जानार है आमाला काय तीसरे दिवसी महीतना सहीज जर सम्झा आमी जर सम्झा आमी चार गर्भ ताक लेखा जया स्रीमदे तर सम्झा जे चार ते चार जी आये ते जानार सनौ ते पुड़ आशी आसे तो प्रेग्नांसी रही चीस नहीं आई जर ते सगले च चार जानार है तो चार जासे चार प्रेग्नंसी रहाए चाहा जा मैनेज करनो खुब आउगड़ा से ता खुब कॉम्पलिकेशन स्वाइच ब्लट पेशर वाढ़ा जो सब्टेशन वेड़े देलिवरी वाईची अगदी छुटी छुटी बाले जन्मा लेएची ते वाच तो इस डिए उद्योग करून प्रेगनेंसी नहीं रहे लेगी कि प्रचन्ड निराशा तया कपल में आई अल और नन फेनोमेनों मनना तो थो बहुत है कि राहिले तर चार-चार राय चे खिए अच्छा आज जिवा तसने राय चे आसा प्राकार रगाता तर हाएक मोठा प्र जर स्पर्म काउंट दर खुब कमी असेल आगदीस कमी कि एक प्रत्य एक लाग स्पर्म मिलना रस नहीं तर मग ती प्रेगनंसी शक्य नहीं आएचे समस्य होती कि थिस्रेये दिवसा पॉशन वाढ़ करने है माला शक्य उथनकों त्यразक प्लास्टोसिस्ट कल्चर मनाता साजटोफिस्ट मनाता ता ब्लास्टोसिस्ट मन थे थे क्परस्ट ते शक्यान होता तरियामोले एक तर प्रेग्निंसी रहे चीज नहीं आंगे रहे ला तर मग चार तीन चार चार गरभ रहे चे एकाँ चबेला आहा है जर्ट जाला मैनेज करना ती श्या उगड़ाई से वर चीज़ा होते की रहे लेले जे गरभ आहे तो जान्य सकाय ती महत्वा जा तीन समझ से आमचा समर होते हैं वा तैचा सॉलूशन हड़ो टेकनोलोजी दशी डेवलप होते हैं तशी आमी तचे सॉलूशन साइंस बंदे निगत गेले आड़ी आता आईवेफ एक फाइन आर्ट सारक त्या लेवल वरती पोस्ट लेला है जिते सक्सेस रेट परेपे की चांगला है कॉम्टिकेशन रेट कॉप कमिया है तंतरद्नयान बदल अत्ता सुम्हे मठल कि ये चमदन तुमाला पुढ़े सोसे स्मराध केले तो सग्लात पहिला जे आमता तंतरद्नयान मदला ब्रेक्थ्रूम होना अपन्द होता तो इकसी इकसी मनजे इंट्रसाइटो प्लाजमिक स्पर्म इंजेक्शन याचा मधे स्पर्म काउंट कमी आसता नहीं गर्भ कसा तया बाडाल आई प्रिगनंशी देता येल्हाद प्रयतना होता याचा मधे इकसी हां सग्ड़त पहला प्रयतना दाला इकसी मधे एक स्रीविजा मधे एक पुरुषविज इंजेक्शन नेडल ने इंजेट केलाद था त आपन बुलू तो तो तया कवरिंग पहले हाट वाट लगता त्या दिनदिशन मन्त वाट अपन इतनक जेंटल पाइज तर्फक्त कवरिंग हाट ले यानी तो नहीं दालो पाईज ले जानी ते महाँ बरता मदे कुत्र जा तुंड़ा एक लवेने ज़से बान मार ले होते त मैक्रो मिलिमेटर्स में हालताली कर आहएं इक हाथा जा चाह आएं ये यीज़ फैंजाता ही मज दून हो चकत है कि जिते ख्यों ग्रोस जा मॉम्मेंट कें अच जए मॉम्मेंट में चन्वर्ट केला दाएं तराल माईक्रोमेटर के तंतरद्ने मेंगोटार सब्सक्राइब तता ही हाँ जिसकी अगरोटार हाँ जिसकी छिए हग फॉर्णी का दौना, ऐग सेंटिमेटर कर दो दो पीक लिए तो स्पर्म पहल के पांव पॉर्णी एक संटिमेटर होते हैं यह तंत्रजन्याना इंट्रसाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजक्षन क्यों इक्सी असमेट लगेला इक्सी चा सगड़ात मोठा फाइदा धाला जन्चा स्पर्म काउंट खुप गमिये त्या लोकान्ना इक्सी सक्ड़ात जास्तफाइदेशे कुणा लट हरते तर आगदी एक मिलियन अर्दा मिलियन काउंट आहे दोन मिलियन काउंट आहे त्या लोकान्ना प्रेग्ननसी देनाचा खात्री पुरुवक मार्ग मंजे इक्सी तो यह तंत्रजन्यान हा पहला आमचा मुठा ब्रेक् आह अर्दा खेक्सी और आप्या आहे प्रेग्नकाश। नो कोमात्या अत्या प्रेग्ननसी दौ मार्ग अहा एक्चुली अपले कदेनाप्रॉब्लेम असा है कि मूल जनमाल अल्हा भाल नाहे फग्त स्री ची दवापदरी है पुरुषाला जा दरी पुरुशालास देशाल फेल भाईला लागते तरफी अगतिक या अगतिक ते तुन तान मना होएको तो त्याचा मुले प्रेग्णनसी की लिए परदाद धिले निर्मान होतात्या सो दुष्ट चक्र निर्मान होता है पुरुष बिजन में प्रॉब्लेम्स आपड़ला और पुरुष आंकर मधायाला तर प्रेग्नसी पसुंती स्री मुखाईची तो कलंक घहुन आयुष्चे बरतीला दगायला लागाईची तर ते एकसी मुझे तो एक मुठा समस्य आमचा समुर्ची दूर थाली खुब शान शिम आयती आच्चा विश्याचे निमित्ताने खरतर मला सव आट्टकी जसात्ता सवर मनाले की स्त्रियान नाच या सग्ल्या गोष्टी फॉर्मली फेस करावे लागताला अपन सग्ल्या जर्ण नौरातर उत्सव साजरा करतो है आणि स्त्रियान चा भहुती भी गुंता गुंता है किन मूल होन येचा मतला जो एक टपा है हाँ खुप गंभी राहे आपला सग्यान चा भावनिक खरतर हां मुद्धा है आणि तो जेवा आशा पत्रिन पूर्ण रातो ते वाला कुप अस जसासरत्त मनाले प्रोब्लेमेटिक असता समस्या होता बहंड़ प्रगत तंत्रत न्यानाचा आधार जो आपन या सगया गोश्टी कुप चान पत्धति न करूशक्तो त्या करता माहिती गेणा, मार्गदर्शन गेणा, सरला गेणा, कंसल्टेशन गेणा ही कुप महतवाची गोश्टै है त्या करता स्क्रीन वर्थी सरांचे नंबर सुर योग्यास मार्गदर्शन तुमारा निष्चित पढ़ना सारांगुड़न मिवुशकेल अधुनिक तंत्रद्न्याना है तुमारा में वे वते एक चोटेशा विश्यान्ति ची कुठे जाओना का पाद रहा सामसन जीवनी विश्यान्ति नंतर तुमारा सग्रेंस पुन्हाइगदा मना पासुजन स्वागत आई वे अप मदला नविन तंतरद्न्यान पेशांट साथी एक वर्दान या विश्यावरती अपन चर्चा करतो है आणि डॉक्टर गोपाल पृष्ण कावड़े अपनेला मार्ग दर्शन क करता है इकसी बदल तुम्हेता प्रिक्षगान सांगेतला आता जो ब्लास्टोसिस्ट कल्चर आए असा महतला जाता है ना कि काया इसता है मगशे सांगेतला प्रमाने शुरूवाती लामाला फक्त तीसरे दिवसा पर एंब्रियो ग्रोव करना शक्या धालता है पुड़े क आता है कॉंपलिकेशन होन विड़यादी दिलिवर होन बाला नाती मुखाया छे नंतर तंत्रद्न्याना मदे बदल होत गेले तस कल्चर मेडिया मदे बदल करून एक पाइला कार्बन डायक्साइड हमी 6 परसेंट वापरायत होता है यह जी ट्रिपल गैस वापरून नाइ कर बंचेन ओन्मीं इसट्रिवकेशन हाल रखने कार्णरती वापरायत्त होतला कर्साद्र में आध्न होत फाईडनी एल रही होतगेली यह जी एसले पहते पांधना भबालला के एल्ट्रासब कर दोक्तर्मेणा कर से यह पहिला शाहलें बदले शे लिवने इसले करीवरा दोनाज गर्भव साथ गर्भा शाथ चोड़ एक मंजे इंप्लांटेशन रेट चांगला है चाली स्टक्या परें इंप्लांटेशन रेट गेलागी तर साव्या दिवसा परें गर्भवाड़ों जेवां आमाला शक्या थाल त्याँ एक सग्डात मुठा जो फाइदा चाला तो मंजे आमाला जे गर्भ मिलाले ते इंप्लांटेशन रेट खुब चांगला होता करन ते सर्वाइवल ओफिटेश चा कसोटी वरती तरून पुढ़े आले गर्भाड़ साइचे तो इंप्लांटेशन रेट साथ तीसरे दिवसा जे गर्भवां चा जो अस तो दोन गर् आएफिट्व्ट्रेट उन्स रेट दुष्ट जे गर्भ अट्या क्यों पोभल्वेत् चांगला जो जो प्रवां खुब उन्स प्रावन कमी जा आएफिल जा जो अनि जो एफिड जी म्हां जा जो डर्व बाला जा जो रेट हो तो पारेंट्स चाल्य है एवट आल्टिमे आस्टोसिस कल्चर था हां सगड़ा फाइदा होता जो अल और नन फेनोमेनान होता तो दूर धाला सर एक अन्तिम टप्या मदे खरतरा पना हो तेक दोन मिंटा है फ्रीजिंग जी क्रिया है तैचा बदल थोड़ा सा जानुग है ते मंज़े का था फ्रीजिंग ही आतीशे कॉंप्लेक्स प्रोसेस आता गर्भज राहे चे शिल लगती इस तरह दीशे आमीजे वा गर्भज ट्रांसपर कर रहे तो ते कहीं टाकून द्याला लगाएचा फ्र अर्गेनला डामेज हुन सेल नस्ट हुन दाताता जवाती वाती दीशे जवन था टे कहीं जीवन ताना सायचे ते कहीं मूल दर आए ते गर्भज प्योग था तैमोडे असा काई तन्तरत न्याना आमाला सोधाइचा होते कि जाने त्या सेल फ्रीज पन करता तील माजे जानने पानी पाहर काडना त्या छिशा मठे़ क्रायो प्रोटेक्तन आशो प्रोटेक्टन लिक्विड़ास टिन कि जी माइनस ननैटी सिक डिगरी ला ही जी ताह बरफ में होते अक मदे सोडना ही मैक्रोसकोपीग लेवले वर्ती हो ना री प्रोसेस जी त्याचा मधे शा मेटाबोलिजम थामले असता सेल्स हता है चामोडे सेल्स त्याब आरेस्टेड आवस्टे मजे वर्षान वर्ष राहु शकते है त्यामोडे एका साइकल मदे आमे जे दोन गर्भा ताकाई तो चान अंतर राहेले ले गर्भा फ्रीज करून ठेवाई चे और परत ही सगली अधी कॉसली प्रोषेस न करता है फकत ते गर्भा टीज करून गर्भा चाहा है स हासतर तैर करून गर्भा चायाँ सोडाई चे आनी तिटक आटन रेकोंस टंच संहा तो फ्रीजिंग टेक्नोलोजी ने क्यूमिलेटिव सक्सेस रेट जाला मनतो तो बाडला जर दोन गर्भा तायर थाले एक अधा शरी मजे तो न टाकले तो चालीज तक्क्या सक्सेस रेट निर्मान धाला दोन आमी खरोन ठेवाएचो तो यह फ्रीज के लिए ले घर्भा घर्भा शायर सोड ले कि क्यूमिलेटिव दोन सायकल ता सक्सेस रेट साथ टक्क्या परहेँ एला आसे सहा घर्भा मनतो तीन सायकल कार्ता है तोटल अज अछी तक्क्या थे होक परला प्रेगिनंसी तो फ्रेश गरभग अर्भा से चोडना या पेक्षा ही जासता है असा मला नंतर मुझे रिसर्च माझे जानू बुदब लाइस टीकानी तर प्रीज ओल तर टेकनिक वा परता है करेकरम अधेमात आप एंड रिजल्ट आहे अनि एंड रिजल्ट काये तर एक सुंदर हेल्दी आरोग्य संपन बाल आपन आपला गरी हुन जातो है जो जो गोड शेवट आहे तो सगड़ा कपल्स अवस्च्त मना की वा तेंची ती इच्छा हसते कुटुंबा ची इच्छा ह काम डॉक्तर आनी टीम आने के लिए अने की अपला महत्वा ची गोष्ट अश्ते जेने करूं त्या प्रोसेस वर त्या अपला विश्वास बस्तो अपला शरीर जे आए ते खूप चांगला पद्रिगा साथ देवशक्त मालो अट्ट्यातली अधिक महत्यी सुर्थुमाला निश्चित मठाना सांगु शक्तिर अपन सम्पर्क हक्रेुकर शरिओक। झाल, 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 झाल